नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत में मैं कुछ कहूं उससे पहले संतावन सेकंड का एक वीडियो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। आज सुबह Twitter टाइमलाइन पर यह वीडियो मुझे दिखा और जब मैं इस वीडियो में दिख रही एक बुजुर्ग महिला और उसके बगल में बैठी एक बच्ची को देखा और उसके बाद उस बुजुर्ग महिला को सुना, उस बच्ची के चेहरे की भाव भंगिमा को देखा तो न सिर्फ भावुक हुआ बल्कि बहुत देर तक बहुत कुछ सोचता रहा। और क्यों ऐसा हुआ कि मुझे इस वीडियो ने उस बच्ची के बारे में बहुत कुछ जानने को मजबूर किया। गूगल पर सर्च किया उस बच्ची के बारे में, उसके परिवार के बारे में, और तब जो कुछ पता चला वो आगे बताऊंगा। लेकिन मैं पहले चाहता हूं कि संतावन सेकंड का ये वीडियो देखिए और गौर से सुनिए कि वो बुजुर्ग महिला क्या कह रही है, और साथ में उस बच्ची को, उसकी भाव भंगिमा को जरूर देखिए। देखिए जरा।
आज हम बहुत खुश हैं कि मेरी बेटी नाम रोशन कर दी। सुनने वाला को आँख में लगा होगा कि क्या कर दिए हम, हम तो पा लिए, अब पछताओ तुम।
किसके बारे में बोल रही हैं?
दामाद के बारे में बोल रहे हैं, पछताएगा ही ना कि छोड़ दिए आज। आज तो हम बहुत खुश हैं। आज ही जो हो रहा है उन्हीं के दरवाज़ा पर होता, आज मेरे दरवाज़ा पर हो रहा तो हम जैसा कौन भाग्यशाली होगा।
मतलब बेटी के मरने के बाद दामाद जो थे वो छोड़ दिए थे बच्चे,
कभी नहीं आए,
दूसरी शादी कर लिए,
दूसरी शादी कर लिए और कभी नहीं आए, कभी नहीं आए।
बच्चों को देखने के लिए
तो आज तो हम भाग्यशाली निकले।
संतावन सेकंड के इस वीडियो में Shrija के बगल में बैठी उनकी नानी जो कुछ कह रही है, भावुक हो रही है। उनकी आंखें, उनकी आंखों से आंसू बस निकलने ही वाले हैं, जुबान लड़खड़ा रही है। जो कुछ उन्होंने कहा उससे आप इतना तो समझ गए होंगे। Shrija के पिता ने छोटी सी उम्र में उसे छोड़कर दूसरी शादी कर ली। उसकी मां के देहांत के बाद Shrija अपनी नानी के यहां रही और आज उसकी नानी और उसके नाना और मामा को, सबको Shrija पर बहुत गर्व है, क्योंकि Shrija ने बिहार में सीबीएसई के इम्तहान में दसवीं में अव्वल स्थान प्राप्त किया है। 99.4% के साथ बिहार की टॉपर बनी है टेंथ की। लेकिन मैं यहां किसी टॉपर की बात नहीं कर रहा हूं।
बात कर रहा हूं Shrija के साथ जो हुआ उसकी और उस नानी मां की, उस नाना की, Shrija के मामा की, जिन लोगों ने उस बच्ची को पाला जिसके पिता ने छोड़ दिया, जिसके पिता ने दूसरी शादी कर ली Shrija की मां के देहांत के बाद, और छोटी सी बच्ची अपने नाना नानी के घर आ गई, मामा मामी ने उसे पाला और आज बिहार में टॉप कर रही है। और जब टॉप कर गई है तो Shrija क्या कह रही है, उसकी नानी क्या कह रही है, ये सुनना और जानना तो ज़रूरी है ही, लेकिन साथ में मुझे इस वीडियो को देखने के बाद Shrija और उसके पिता के बारे में भी जानने की इच्छा हुई। कैसा बाप रहा होगा जिसने दूसरी शादी करने के लिए अपनी मासूम बिटिया को छोड़ दिया, जिसने, और दोबारा कभी घर पर, मतलब नाना नानी के यहाँ उसे छोड़ गया या नाना नानी ले आए, कभी मिलने नहीं गया। आज Shrija जब बिहार में टॉप कर चुकी है, बहुत सारे मीडिया वाले उसके घर पहुंच रहे हैं, उसके नाना नानी तो खुश हैं, लेकिन मुझे उनकी नानी का चेहरा देखकर, अगर मैं पटना में होता तो मैं मिलने भी जाता और चरण स्पर्श भी करता। मैं भी एक बेटी का बाप हूं और एक बेटी को कोई बाप छोड़ दे, पता नहीं, बहुत सारी बातें मेरे जहन में इस वीडियो को देखने के बाद आती रही। और फिर मैंने कुछ और वीडियो देखे जो बिहार के अलग-अलग पत्रकारों ने Shrija से बात की है। पता चला कि जब वो चार साल की थी तभी उसकी माँ का देहांत हुआ और देहांत के बाद उस, उस वक्त शायद दूसरी बहन भी हुई और उसके बाद उसके पिता ने शादी कर ली, फिर नाना नानी के यहाँ Shrija रही। लेकिन आगे Shrija ने जैसे पढ़ाई की और उसका जो इंटरव्यू मैं सुन रहा था अलग-अलग जगह, जिसमें वो बता रही है कि आईआईटी में जाना चाहती है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लिया है उसने, और आगे उसके जो सपने हैं, उन सपनों का जिक्र करने से पहले एक और वीडियो, और ये वीडियो न्यूज़ 24 के पटना के रिपोर्टर सौरभ ने उनसे बात की है। न्यूज़ 24 के सौजन्य से मैं चाहता हूँ उसका वीडियो देखिए। करीब दो मिनट चालीस सेकंड का इंटरव्यू का यह हिस्सा है। Shrija भी कुछ कह रही है, Shrija की नानी भी कुछ कह रही है, और भावुक नानी एक बार फिर हो रही है। उन्हें अपनी बेटी की भी याद आ रही है और साथ में उस दामाद की भी, जिस दामाद ने Shrija को छोड़ दिया नाना नानी के हवाले कर दिया और दोबारा देखने तो क्या किसी तरह की सुध लेने की भी परवाह नहीं की। क्या कह रही है Shrija की नानी और Shrija, सुनिए। और क्यों ये सुनना चाहिए ऐसी कहानियां, और क्यों ऐसी कहानियां कई बार बेचैन और विचलित करती हैं। इस वीडियो के बाद सुनिए जरा।
पेरेंट्स ने बहुत सपोर्ट किया, मतलब कुछ भी होता था तो नानी मामा सब लोग करते थे, नाना, तो सब लोगों का बहुत सपोर्ट रहा। और डीएवी पाटलिपुत्रा हो या डीएवी बीएससीबी, दोनों ने बहुत ही सपोर्ट किया मुझे।
Shrija की नानी भी इस वक्त हमारे साथ हैं। ये बताइए, आपकी नतनी जो है वो स्टेट टॉपर बन गई, सोचा था आपने पहले?
नहीं तो हम नहीं सोचे थे, लेकिन ये था मेरे दिमाग में कि मेरी बेटी बढ़िया करेगी, ये हमको था। इतना पढ़ती है ज़रूर कुछ करेगी। लेकिन हर समय कहते थे बेटी बढ़िया करना, ऊपर वाला बढ़िया कर, वो खुश रहे।
Shrija की कहानी भी काफ़ी ये है, अलग है और उससे अगर बात करें तो इनकी माँ का डेथ हो गया था जब Shrija चार साल की थी।
हाँ, ये चार साल की, पाँच साल की थी तो इसकी माँ गुजर गई। उसके बाद दूसरी बहन हुई,
फिर पिता ने साथ छोड़ दिया।
फिर पिता छोड़ दिए, सब दिन मेरे साथ रही। फिर इसका डीएवी में एडमिशन हुआ। छोटी वाली को हम घर में छोड़ दिए, इसको लेके हम यहाँ रहे। नाना आया, एक ठो ननद है, वो उसको लेके वहाँ रहे। हम दोनों बे-, माँ बेटा एक ठो छोटा वाला तीनों चारों लेके इसको यहाँ रहे।
जब पिता ने कहा कि हम बच्चों को साथ में नहीं रखेंगे, उस समय क्या बीती होगी आप लोगों पर?
हमको कुछ नहीं बीता था, हम खुश थे कि भगवान हमको दे के गई है, बोल के गई है कि रखना, तो इसको हम कभी कष्ट होने नहीं देंगे।
आज उसका फल मिल रहा है।
आज इतना हम खुश हैं, इतना खुश हैं कि ऊपर वाले को भी कहते हैं कि बेटी तुम भी खुश रहना, तुम्हारे बेटी को हम कभी दिक्कत नहीं दिए।
Shrija, ये बताओ, तुम्हारी कहानी और वो लड़कियों की तरह नहीं है। उनके बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनके माँ बाप उनके साथ होते हैं, लेकिन आज तुम्हारे साथ माँ भी नहीं है और पिता भी नहीं है।
तो सारे फैक्टर्स इंपॉर्टेंट हैं, पेरेंट्स की भी फैक्टर्स इंपॉर्टेंट हैं, बट पेरेंट्स का काम है सपोर्ट देना, और वो मेरे पेरेंट्स ने किया, तो कभी भी कमी नहीं खली।
लेकिन लगता है ना कि नाना और नानी ने आज वो कर दिया जो अच्छे अच्छे माँ बाप नहीं कर पाते हैं।
बिल्कुल ऐसा है, नानी और नाना, नाना हर तीसरे दिन यहाँ होते हैं गांव से, तो बहुत ही अच्छा लगता है और इन लोगों का सपोर्ट रहा, इसी वजह से आज ये हो पाया, अदरवाइज़ ये पॉसिबल नहीं था।
क्या कहोगी उन बच्चों को, क्या कहोगी जो इस वक्त टेंथ की तैयारी कर रहे हैं?
बस यही है कि अपने पेरेंट्स और टीचर्स की बात मानिए, वो कभी बुरा नहीं चाहेंगे आपके लिए, और जो पढ़ाया जा रहा है बस उसे बाय हार्ट पढ़िए, समझिए, अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करिए, बस।
सुन लिया आपने, Shrija अपने भविष्य को लेकर जो सोचती हैं वो बताया। आईआईटी और रिसर्च की तरफ उनका रुख है, रुझान है। और ऐसी लाखों करोड़ों बच्चियां, बेटियां हैं जो अगर पढ़ने का उन्हें मौका मिले, परिवेश मिले, तो देश का नाम रोशन कर सकती हैं और एक मुकाम हासिल कर सकती हैं। Shrija के भी अगर पिता ने जिस ढंग से Shrija को छोड़ दिया, मैं देख रहा हूं उत्कर्ष सिंह जो पटना के पत्रकार हैं, Twitter पर पहली बार मैंने उनके वीडियो या उनके ट्वीट से भी Shrija के बारे में जाना, जिसमें उन्होंने लिखा, माँ की मौत हुई तो पिता ने घर से निकाल दिया, दूसरी शादी कर ली। अब निकाल दिया या Shrija को छोड़ दिया, मैं इस विस्तार में जाना नहीं चाहता हूं, मुझे इसका अंदाज़ा नहीं है, इसके बारे में पता नहीं है। लेकिन ये तो नानी जिस ढंग से भावुक हो रही है और जो उनकी कहानी है उसमें ये तो है कि पिता ने छोड़ दिया, उसके बाद भी वो बच्ची इतने मेंटल ट्रॉमा में रहकर, जिसकी माँ का डेथ हो चुका हो, एक नवजात बहन भी साथ में आ गई हो नानी के यहाँ, और वो बच्ची न सिर्फ पढ़ती रही बल्कि पता चला कि उसने कभी ट्यूशन नहीं लिया और कोई कोचिंग नहीं की। मैं इसी न्यूज़ 24 के इंटरव्यू में देख रहा था, उसके मामा कह रहे थे कि कई बार उन्हें लगता था कि कहीं ओवर कॉन्फिडेंस में उसका रिजल्ट खराब ना हो जाए। वो मामा या नाना उसके चाहते थे कि वो ट्यूशन ले, लेकिन उसने कहा मैं खुद पढ़ूंगी, और वो पढ़ती रही। और उसके नाना के बारे में मैंने जाना कि बिहार में पटना से 100 किलोमीटर दूर मराची के रहने वाले हैं, मामा पटना में रहते हैं, डीएवी बोर्ड कॉलोनी की छात्रा है, और नाना अपनी नातिन के लिए हर तीसरे चौथे दिन गांव से दूध लेकर आते हैं, क्योंकि शायद Shrija को पैकेट वाला दूध पसंद नहीं। तो नाना नानी और मामा का वो परिवार जिसमें जिसने एक बच्ची को वो माहौल दिया कि पिता की तरफ से दुत्कारे जाने या छोड़े जाने के बाद माँ की मौत का सदमा किसी बच्चे पर कितना होता है इसकी कल्पना की जा सकती है। चार साल में शायद उसे अंदाज़ा नहीं होगा, लेकिन छः सात साल में पता चल जाता है कि उसके माँ बाप नहीं है। और उसके बाद उस बच्ची ने इस ट्रॉमा को झेलते हुए और जिस तरह से पढ़ाई की, उस बच्ची की तो जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है। लेकिन मैं तो नाना नानी और उस परिवार को एक बार नहीं सौ बार प्रणाम करूंगा जिन्होंने उसे वैसा परिवेश दिया। अब यह वीडियो मुझे भावुक क्यों कर गया? शुरू में मैंने कहा कि मैं भी एक बेटी का बाप हूं। संयोग है कि वो भी दसवीं में है, संयोग है कि Shrija का जिस दिन रिजल्ट आया CBSE 10th का परसों, उस दिन मेरी बेटी का भी रिजल्ट आया। नंबर उसके भी बहुत अच्छे आए हैं, लेकिन मैं नंबर्स पर बात नहीं करना चाहता हूं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो हो सकता है उनके नंबर सीबीएसई में कम आए हों, लेकिन वो आगे क्या करेंगे इसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। सिर्फ नंबर से बहुत कुछ तय नहीं होता है। हौसला चाहिए बच्चों को, परिवेश चाहिए बच्चों को, और जो वो करना चाहे वो करने का मौका चाहिए। उस तरह से उसको उसकी हौसला अफजाई चाहिए। तो इसलिए, और जब बेटी का जिक्र होता है तो मैं भावुक होता हूं। दो बेटियां उस बाप को थी जिस बाप ने दो बेटियों को छोड़कर दूसरी शादी की। और ये बहुत हम लोग बचपन से देखते सुनते आए कि बेटियों को लेकर समाज का क्या नजरिया होता है। और कई बार लोग बेटे की चाह में छह छह बेटियां पैदा करते रहे। छह बेटी उसके बाद सातवां बेटा, आठ बेटी उसके बाद नौवां बेटा, चार बेटी उसके बाद पांचवां बेटा, बहुत सारे लोग, क्योंकि लगता है कि बेटा बहुत परिवार का वारिस होगा, उत्तराधिकारी होगा, वंश को बढ़ाएगा। इसलिए बेटियों के प्रति समाज का वो नजरिया, हालांकि वो नजरिया मैं ये भी कहूंगा बीते 20-25 सालों में बहुत बदला है, बहुत बदला है। बहुत सारे लोग हैं जिन्हें सिर्फ एक बेटी है, उन्होंने चाहत भी नहीं की कि दूसरा बच्चा करे, एक बेटी है, और उस बेटी को उसी तरह से पालते हैं जैसे किसी का इकलौता बेटा हो। बेटी बेटी का फर्क मिटा है बहुत हद तक, लेकिन छोटे शहरों में हो सकता है एक जमात में या इस तरह की सोच अभी भी होगी। लेकिन Shrija ने जिस तरह से पढ़ाई की, जिस तरह से Shrija ने बिहार में सीबीएसई के इम्तिहान में 10वीं में 99.4% के साथ नंबर 1 पोजीशन हासिल किया, उसके लिए तो Shrija की जितनी तारीफ की जाए कम है, लेकिन साथ में उस बाप को जितनी भी लानत भेजी जाए वो भी कम है। कैसा बाप रहा होगा। और सही कहा Shrija की नानी ने कि आज सब लोग मेरे घर आ रहे हैं, Shrija उस बाप के पास होती तो लोग वहां जाते, गौरव उसे होता। लेकिन पता नहीं Shrija अगर उस घर में रहती तो उसे माहौल वो मिलता या नहीं जिस माहौल ने Shrija को कम से कम पढ़ने के मामले में नंबर 1 बनाया है। आगे अगर हमेशा वो टॉपर रही है तो वो मुकाम भी हासिल करेगी जो मुकाम हासिल करना चाहती है। तो इसलिए ये वीडियो Shrija और उसके नाना नानी और उस परिवार के प्रति एक भावनात्मक तौर पर जुड़ने का वीडियो है, प्रेरणा लेने का वीडियो है। Shrija को देखकर बहुत सारी बेटियों को प्रेरणा मिलनी चाहिए कि तमाम विपरीत परिस्थितियों में, बेटियों क्या किसी को भी, स्टूडेंट को, छात्र को, बेटा कोई भी हो सकता है, कि तमाम विपरीत परिस्थितियों में कैसे पढ़ा जा सकता है, कैसे मुकाम हासिल किया जा सकता है, कैसे फोकस्ड रहा जा सकता है, और साथ में ऐसे लोग जो बेटियों को ऐसे छोड़ देते हैं। पता नहीं, मतलब मैं 5-6 बार उस वीडियो को मैंने देखा है और जितनी बार देखा है उतनी बार मैं भावुक होता हूँ। मकसद यही था कि Shrija की कहानी दुनिया के सामने आए। फिलहाल इस वीडियो को ख़त्म करते हैं, फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।